Plastic क्या होते हैं, साइंस की भाषा में हम plastic को कैसे डिफाइन करेंगे और उनके दो type thermosetting plastic and thermoplastic, आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले है plastic. आप अपने सराउंडिंग में बहुत सारी चीज़ें plastic की देखते होंगे। ये जो कि सबसे चीप एंड सबसे ज़्यादा ड्यूरेबल है, इस वजह से आजकल बहुत सारे चीज़ें plastic की बनाई जाती हैं। तो साइंस की लैंग्वेज में हम उसको कैसे डिफाइन करते हैं और कैसे उसको हम पढ़ेंगे। तो plastic is also a polymer like a synthetic fibre. Polymers and monomers आप मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप उसमें से जाके उसको देख सकते हैं। तो सबसे पहले plastic एक पॉलीमर है। पॉलीमर क्या होता है? एक लॉन्ग चेन्स होती हैं मोनोमर की, कई सारे छोटे छोटे मोनोमर्स मिलके एक पॉलीमर चेन बनाते हैं, ठीक है। तो सिंथेटिक जो के जो फाइबर्स होते हैं वो basically long chain of monomers होते हैं जो कि polymers को बनाते हैं, ठीक है। तो जो plastic है वो भी एक तरह का पॉलीमर है, ठीक है। All plastic do not have same types of arrangement. जैसे कि आप देख रहे हो कई सारे मोनोमर्स का जब अरेंजमेंट होता है, एक फॉर्म में जब अरेंज होते हैं तो वन टाइप ऑफ अरेंजमेंट है ना, सेम तरह का। अलग अलग फॉर्म में जब अरेंज होते हैं तो उनका अलग अलग अरेंजमेंट होता है। तो जो plastics होते हैं ये इनका अरेंजमेंट एक जैसा नहीं होता है, ज़रूरी नहीं कि इनका सारे plastic का अरेंजमेंट एक जैसा हो। In some it is linear, कुछ plastic का अरेंजमेंट लीनियर होता है, as you can see in the diagram, linear है ना, लाइन वाइज इनका अरेंजमेंट है। Whereas in other it is cross linked. और दूसरे डायग्राम में आप देख रहे हो अरेंजमेंट कैसा है, क्रॉस लिंक है, है ना, चारों तरफ से घिरे हुए हैं कई सारे अरेंजमेंट के साथ, ठीक है। Plastic articles are available in all possible shapes. जो plastic होते हैं वो अलग-अलग शेप्स में होते हैं ना। बहुत से हाँ, आपने चेयर देखे होंगे, बकेट देखे होंगे, टॉयज़ हैं plastic के, किचन के अलग-अलग यूटेंसिल्स आपने देखे होंगे। तो ये सब क्या हैं, इनका अलग-अलग शेप है, ठीक है। तो ये अलग-अलग शेप में कैसे लाए जाते हैं, ठीक है, तो उनका अलग-अलग अरेंजमेंट है, ठीक है। Have you ever wonder how this is possible? ये पॉसिबल कैसे है कि एक plastic है उससे इतनी सारी चीज़ें बनाई जा रही हैं? क्या वो रबड़ है? ठीक है, कि जी इतनी सारी चीज़ें उनसे बनाई जा रही है, अगर बनाई जा रही तो कैसे बनाई जा रही है, ठीक है। The fact is that plastic is easily mouldable. जैसे कि आपने देखा होगा रबड़ है, ईजिली उसको हम मोल्ड कर सकते हैं। तो रबड़ की क्या खासियत है, वो रूम टेम्परेचर में हम उसको अपने हाथों से मोल्ड कर सकते हैं। लेकिन plastic के साथ क्या है, उसको एक पर्टिकुलर टेम्परेचर देना पड़ता है, एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट देना पड़ता है जिससे वो मोल्ड होते हैं। ठीक है, plastic can be recycled. Plastic को रिसाइकिल किया जा सकता है क्योंकि अभी मैंने बताया उसको मोल्ड कर सकते हैं ना, उनको किसी भी शेप में ला के दे सकते हैं, तो वो रिसाइकिल भी हो जाते हैं। नई चीज़ें पुरानी चीज़ों से नई चीज़ें बन जाती हैं। ठीक है, उसी को बोलते हैं रिसाइकिल। रीयूज्ड, अब पुरानी चीज़ से नई चीज़ बन गई तो रीयूज़ भी हो गई, उसको हमने कलर्ड भी ऐड कर दिया। ठीक है, मेल्टेड, उसको मेल्ट, अगर आपने अपने घर में भी कई सारे एक्सपेरिमेंट करके देखे होंगे कि plastic को अगर हम हीट देते हैं तो वो क्या होता है, वो पिघलना शुरू हो जाते हैं, वो मेल्ट हो जाते हैं। जैसे मोम, जैसे मोम की है ना, मोम को अगर हम हीट प्रोवाइड करते हैं, उसको हीट देते हैं तो वो क्या होती है, पिघलने लगती है। ठीक है, तो इसी तरीके से plastic के साथ भी यही फॉर्मूला होता है, वो भी हीट प्रोवाइड होने पे वो मेल्ट हो जाता है। रोल्ड इनटू शीट्स, उसको शीट में या किसी भी अदर फॉर्म में हम उसको रोल कर सकते हैं। एंड मेड इनटू वायर्स, और उसको वायर के फॉर्म में भी हम उसको बना सकते हैं। That is why it find such a variety of uses. तो इस वजह से उसके किसी भी शेप में कन्वर्ट होने की ये जो क्वालिटी है, इस वजह से हम उसको अलग-अलग तरह के उसमें फॉर्म में इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड now उनके टाइप्स क्या होते हैं plastic के, तो फर्स्ट है आपका thermoplastic. हाँ, thermoplastic. You will observe that some plastic articles can bend easily while some break when forced to bend. कुछ ऐसे plastic होते हैं जो आसानी से किसी भी फॉर्म में बेंड हो जाते हैं, मुड़ जाते हैं, और कुछ ऐसे plastic होते हैं अगर हम उसको उस फोर्स अप्लाई करते हैं या उसके साथ फोर्सली उसको चेंज करना चाहें तो वो ब्रेक हो जाते हैं। When we add hot water to a plastic bottle, अगर हम plastic की कोई भी बॉटल में गर्म पानी रख दें, it gets deformed, वो डिफॉर्म हो जाते हैं, वो मतलब उनका जो फॉर्मेशन है वो चेंज हो जाता है। Some plastic which gets deformed easily on heating and can be bent easily are known as thermoplastic. जो plastic आसानी से अपने फॉर्म को चेंज कर लें हीट देने पे और आसानी से अपने फॉर्म को अपने इजीली जो हम चाहें उसके साथ कर लें, उसको ये चेंज कर दें, उसका ये शेप बना दें हीट देने पे, तो वो plastic होते हैं thermoplastic.
ठीक है, वो आसानी से अपना फॉर्म चेंज कर लें, ठीक है, तो वो हो जाएंगे thermoplastic. Polythene and PVC are some of the example of thermoplastics. ठीक है, ये जो कुछ आप डायग्राम देख रहे हो और भी मेंशन है इसमें डायग्राम्स एग्जाम्पल्स, ये होते हैं आपके thermoplastic. These are use of manufacturing toys, combs and various types of containers. ठीक है, एंड नेक्स्ट आता है thermosetting plastics. So thermosetting plastic क्या होते हैं? अब ये उसके ठीक अपोजिट होता है। On the other hand there are some plastic which when moulded once can not be softened by heating. कुछ ऐसे plastic होते हैं अगर एक बार वो मोल्ड हो गए, एक बार अगर उनका कोई शेप दे दिया गया तो वो ईजिली अपना शेप चेंज नहीं करेंगे दोबारा हीट प्रोवाइड करने पे। Two examples are Bakelite and melamine. Bakelites are poor conductor of heat. जो बेकेलाइट है वो हीट का पुअर कंडक्टर है and electricity. It is use for making electric switches, handles of various utensils etcetera. So what is uh, meaning of poor conductor of heat and electricity? Poor conductor of heat and electricity मतलब वो हीट और इलेक्ट्रिसिटी पे रिएक्ट नहीं करते हैं, है ना, वो अच्छे कंडक्टर नहीं हैं हीट के और इलेक्ट्रिसिटी के। ठीक है, तो ये दो एग्जाम्पल हैं आपके Thermosetting plastic के। ठीक है, it is use for making electric switches, handles and various utensils. ठीक है, ये जो आपके एग्जाम्पल मैंने बताए हैं ये पुअर कंडक्टर हैं हीट के, इलेक्ट्रिसिटी के। तो इसका फ़ायदा क्या होता है कि इसका हम स्विच बना सकते हैं, इलेक्ट्रिक वायर बना सकते हैं, ठीक है, कोई भी यूटेंसिल्स किचन के यूटेंसिल्स बना सकते हैं। तो इसका फ़ायदा ये है कि वो जब इलेक्ट्रिसिटी से उस पर करंट नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ये जो है Thermosetting plastic का जो एग्जांपल है ये पुअर कंडक्टर है हीट के और इलेक्ट्रिसिटी के। ठीक है, मेलामाइन is versatile material. जो मेलामाइन है वो भी एक वर्साटाइल मतलब काफ़ी अच्छी अच्छी उसकी वैरायटी, उसकी क्वालिटीज़ हैं, बहुत उसके तरीके से उसको हम यूज़ कर सकते हैं। It resist fire and can tolerate heat better than other plastic. Melamine आपका जो है वो क्या करता है, फायर को रेजिस्ट करता है और हीट को टॉलरेट करने की कैपेसिटी की भी उसके अंदर ज़्यादा कैपेसिटी होती है।
अदर plastic के कंपैरिजन, इसलिए उसको हम किचन के बर्तन बनाने में यूज़ करते हैं। बहुत सारे आजकल वैरायटी ऑफ आप देखते होंगे मॉल्स में अलग अलग कलर के plastic के जो प्लेट हैं ना, अलग अलग तरह के यूटेंसिल्स आजकल मार्केट में अवेलेबल हैं, ठीक है। एंड I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा और आपके काफ़ी डाउट्स क्लियर हुए होंगे। So please like, share and subscribe my channel. Thank you.